15 सितंबर तक मंदीर नहीं खुला तो रजरप्पा के पंड़ा वा दुकंदार विरोध स्वरूप पूजा सामागरी की दुकान वा पूजा अर्चना 16 दिसंबर को श्विक्छा से करेंगे बंद भाचवा रामबर के युवा नेतार राजिव जैस्वाल रजरप्पा पहुँचे और इस्थानिय पंड़ा समाजवा दुकंदारों के साथ मुलकात कर बताया कि अगर 15 सितंबर तक जारखन सरकार मंदीरों को खुलने का अदेश नहीं देती तो 16 दिसंबर को रजरप्पा मे पूरी तरह से बंद रहेगी लगातार मांग के बाद भी सरकार इस ओर ध्यान नहीं दे रही है जो बेहत दुखद है देश के सभी राजियों में मंदीर खुल गया है ऐसे मेहमन सरकार को मंदीर खुलने में आपत्ति क्यों है आस्था और परंपरा के साथ खिलवार किया ज चंद शेखर चौधरी परिष्ट भाजपानेता संतोस्तिवारी और अन्य मौजूद थे खबर 365 न्यूज के लिए रामगड ब्यूरो शिव शंकर तिवारी की रिपोर्ट माता का मंदीर खुल गया सभी परकार के मंदीर खुल गये हैं तो आकीर रजरप्पा का मंदीर चिन्मस्तिका का मंदीर क्यों बंद है इस पर सरकार को जवाब देना चाहिए सरकार हम लोगों को आस्वासन दी थी कि 8 सितंबर का जो आपदा परवंधन समिति का बैठक था उसमें सरकार ने आस्वासन दिया था कि 8 तारीकों मंदीर खुलने पर विचार करेंगे लेकिन 8 तारीकों भी सरकार ने ढोल्मूल निती को अपनाते हुए आठ को भी निर्ने नहीं लिया और सरकार ने यह कहते हुए इसको टाल दिया कि सुप्रीम कोट का जो जजमेंट है, सुप्रीम कोट का जो निरने है, उसके आधियन करने के पस्चात जो है, मंदिर खोलने पर विचार करेंगे। अगर सरकार को निरने की परती चाहिए, और निरने का अलोकन करना है, तो सरकार अगर चाहेगी, तो मिन्टो में उनके पास सरकार के पास सुप्रीम कोट में लोया जाता है, का पैनल है, हाई कोट में लोयार का पैनल है, और चाहेंगे तो मिन्टो में वो नेट के माधियम से, सुप्रीम कोट के वेब साइट के माधियम से, निरने तुरंत उनके हाथ में होगा, लेकिन सरकार टाल मटोल की नीती अपना रही है, जिससे हमारे धार्मिक भावनाएं, और हमारा बहुत संक्यक समाज की भावनाएं आहत हो रही है, आज बड़े ही दुर्भाव की बात है, कि भारत एक धर्म निर्पेक चरास्त है, और सभी धर्मों को समानता का अधिकार हमारा समिधान देता, हमारा लोग तंतर देता है, कि सभी धर्म के लोग यहाँ पर अप मंदिर जल्द से जल्द खोले परंतु अगर सरकार 15 तारिक जिस दिन आपदा प्रवंदन का पुना बैठक होने वाला है उज दिन हमारी मांगे नहीं मांती है और हिंदू धर्म भावना को देखते हुए अगर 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 नहीं खोलती है तो बीवस होकर हमें 16 तारिक को महा करना होगा उना रजरप्पा मंदिर में जितने भी संख्या भारी से भारी संख्या हम लोग अंदोलन में बैठेंगे धरना देंगे और यहीं नहीं रुकेगा उसके बाद जार्कन का जितना भी हिंदू है जितना भी धर्म से जुड़े हुए लोग है जितना भी हिंदू ह सब आएंगे और सब रजरप्पा मंदिर में महा जुटान करेंगे और माननी हेमन सोरेंग से मैं पुना प्रातना करता हूँ रजरप्पा मंदिर की और से रजरप्पा मंदिर के दस हजार परिवारों की और से कि मानन यह है मन सोरें जी हमें राजनीती से कोई मतलब नहीं है आप किरप्या करके अमारा मंदिर खुलने का कस्क करें